हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज मैं आपको वैशाख मास में पीपल सींचने की कहानी सुनाने जा रही हूँ। सभी कहानियों के साथ वैशाख मास में पीपल देवता की यह कहानी जरूर ही सुननी चाहिए। इससे घर में सुख, वैभव, धन दौलत आती है, सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। जिस कामना से वैशाख मास में पीपल सींचा जा रहा है, वह मनोकामना भी पूरी होती है। धन चाहने वालों को धन मिलता है, विद्या चाहने वालों को विद्या मिलती है और संतान चाहने वालों को संतान सुख की प्राप्ति होती है। आइए सुने वैशाख मास में पीपल सींचने की कहानी। किसी गांव में दो माँ बेटी रहती थी। दोनों बहुत गरीब थी। सेठ के यहाँ आटा पीसने जाती, तब जाकर वहां से उन्हें दो मुट्ठी अनाज मिलता, जिससे वे उनका एक दिन का गुजारा हो पाता था। आटा पीसने के बदले सेठ के घर से उन्हें कभी दो मुट्ठी आटा, कभी दो मुट्ठी चावल, कभी दो मुट्ठी बाजरा, कुछ ना कुछ अनाज मिल जाता। एक दिन की बात है, दोनों माँ बेटी सेठ के घर में आटा पीसकर जब वापस आने लगी तो सेठानी ने उन्हें दो मुट्ठी बाजरी दी। दोनों माँ बेटी उसे लेकर घर आ गई। घर आकर जब उन्होंने बाजरी को खोलकर देखा तो देखा कि उसमें घुन लगा हुआ है। यह सब देखकर उस ब्राह्मणी की आंखों में आंसू आ गए। वह भगवान से प्रार्थना करने लगी, हे भगवान, हमारे ये दुख भरे दिन कब समाप्त होंगे? बड़े भारी मन से ब्राह्मणी ने अपनी बेटी से कहा, बेटी, यह इस बाजरी में घुन लगा हुआ है, इसकी खिचड़ी बनाने से पहले इसे धूप में सुखा लो और इसमें से घुन निकाल दो। बेटी ने माँ की बात को सुना और उस बाजरे को लेकर छत पर चली गई और वहां उसने उसे धूप में फैला दिया। ब्राह्मणी की उस दुखी मन की प्रार्थना को भगवान ने सुना और भगवान एक कौवे का रूप धारण करके उनकी छत पर आए और उसकी बेटी से बोले, तुम ये बाजरी का क्या कर रही हो? तब उसकी बेटी ने कहा, मैं इस बाजरी को धूप में सुखा रही हूँ और फिर इसकी खिचड़ी बनाऊंगी। तब कौवे ने कहा, तुम ये बाजरी मुझे दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है। तब लड़की बोली, अगर मैं यह बाजरी तुम्हें दे दूंगी तो फिर हम क्या खाएंगे? हमारे पास तो खाने के लिए सिर्फ यही है। तब उस कौवे ने कहा, कोई बात नहीं, तुम एक दिन का उपवास कर लो, लेकिन यह बाजरी मुझे दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है। अगर मैंने इसे नहीं खाया तो मैं भूख से मर जाऊंगा।
तब उस ब्राह्मणी की बेटी को उस कौवे पर दया आ गई। उसने कहा, कौवे महाराज, थोड़ी देर रुको, इस बाजरी में घुन लगा हुआ है, अगर आप थोड़ी देर रुक जाओगे तो मैं इसमें से यह घुन निकाल दूंगी। कौवे ने उस लड़की की बात मान ली। ब्राह्मणी की बेटी ने उसमें से घुन साफ किया और फिर उसे कौवे के आगे रख दिया। कौवे ने बड़े प्रेम से उस बाजरे को खाया और फिर कांव कांव करते हुए ब्राह्मणी की बेटी से कहने लगा, हे बेटी, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, तुमने आज मेरी बहुत मदद की है। मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूँ। मैं बाहर पी, बड़े पीपल के पेड़ पर रहता हूँ, तुम कल वहाँ आना, मैं तुम्हें एक ऐसा उपाय बताऊंगा जिससे कि तुम्हारी सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। ब्राह्मण की बेटी ने उसकी बात को सुना और वह नीचे आ गई। जब वह नीचे आई तब उसकी माँ ने पूछा, बेटी बाजरी को सुखा लाई और साफ कर लाई? तब ब्राह्मणी की बेटी ने उसे सारी बात बता दी कि कैसे वहाँ कौवा आया और उसने उससे क्या कहा। तब ब्राह्मणी बोली, कोई बात नहीं, हम आज का उपवास कर लेंगे। कौवे के कहे अनुसार दोनों माँ बेटी अगले दिन बड़े पीपल के पेड़ के पास गई। वहां जाकर उन्होंने देखा कि वही कौवा बैठा हुआ है जो कल उनकी छत पर आया था। उस कौवे ने उन दोनों माँ बेटी से कहा, मैं तुम्हारी उस सेवा से बहुत प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हें एक ऐसा उपाय बताता हूँ जिससे कि तुम्हारी सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। कल से वैशाख का महीना शुरू हो रहा है। तुम दोनों पूरा महीना इस पीपल के पेड़ में जल देना, इसकी पूजा करना, परिक्रमा करना, तब तुम्हारी सारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। कौवे के कहे अनुसार उन दोनों ने ऐसा ही करना शुरू कर दिया। पूरे वैशाख के महीने में उन्होंने पीपल को जल से सींचा, उसकी परिक्रमा की, पूजा की, आरती की और फिर पीपल के पेड़ के पास साफ सफाई भी करती दोनों। ऐसा करते करते उन दोनों माँ बेटी को पूरा वैशाख का महीना बीत गया। जब वैशाख की पूर्णिमा आई तब उस दिन उस कौवे ने उन माँ बेटी से कहा, आज जब तुम पीपल की परिक्रमा करके घर जाओगी तो यहाँ पर जो आसपास फूल पत्ते बिखरे हुए हैं इन्हें इकट्ठा करके अपने घर में ले जाना और ले जाकर अपने घर के चारों तरफ चारों कोनों में रख देना। उन माँ बेटी ने ऐसा ही किया। वहां पर बिखरे हुए सारे फूल पत्तों को उठाया और ले जाकर अपने घर के सारे कोनों में रख दिया। रात हुई, दोनों माँ बेटी सो गई। सुबह उठकर देखा तो देखा उनके घर में अन्न धन के भंडार लगे हुए हैं।
जिस जगह पर उन्होंने सूखे फूल पत्तों की ढेरियाँ लगाई थी, वहाँ पर अन्न और धन की ढेरियाँ लगी हुई हैं। दोनों देखकर बहुत खुश हुई। उस दिन वे सेठ के घर आटा पीसने नहीं जा पाई, क्योंकि उन्हें उस धन को समेटने में ही बहुत समय लग गया। अगले दिन भी जब दोनों माँ बेटी सेठ के यहाँ नहीं गई, तब उसने आदमी भेजकर बुलवाया और पूछा कि तुम आटा पीसने क्यों नहीं आ रही हो? तब उन्होंने कहा कि हम आटा पीसने नहीं आ पाएंगे। उस आदमी ने वापस जाकर कहा कि वे दोनों तो बहुत ही धनवान हो गई हैं। यह सब सुनकर सेठानी को बड़ा आश्चर्य हुआ और शक भी हुआ। उसे लगा कहीं ये दोनों मेरा ही धन तो नहीं चुरा कर ले गई थोड़ा थोड़ा। उसने कहा, मैं खुद जाकर देखूंगी। अब उसने जाकर देखा तो देखा उनके घर में चारों तरफ अन्न और धन के भंडार लगे हुए हैं। उसने उनसे पूछा, यह सब धन तुम्हारे पास कैसे आया? तब माँ बेटी ने उन्हें सारी बात बता दी। उन्होंने कहा, यह सब धन हमें वैशाख मास में पीपल देवता के सींचने से, उनकी पूजा करने से, उनकी परिक्रमा करने से प्राप्त हुआ है। तब सेठानी ने निश्चय किया कि अगले साल जब वैशाख का महीना आएगा तब मैं भी पूरे वैशाख मास में पीपल की सेवा करूंगी। जब अगले साल वैशाख का महीना आया तब सेठानी अपनी एक नौकरानी को साथ लेकर पीपल देवता की पूजा करने गई। जब वह जल चढ़ाने लगी तो सेठानी से नीचे नहीं बैठा गया। उसने अपनी नौकरानी से कहा, लो तुम ये जल का लोटा ले लो और पीपल में चढ़ा दो। तब नौकरानी ने कहा, माताजी ये तो आप चढ़ाओगी तभी तो इसका पुण्य आपको लगेगा। तब सेठानी बोली, नहीं नहीं, मुझसे नीचे नहीं बैठा जाएगा, तुम ही चढ़ाओ, मैं तुम्हारा हाथ पकड़ लूंगी। ऐसा कहकर उसने वह जल का लोटा अपनी नौकरानी को दे दिया। नौकरानी ने बड़े ही श्रद्धा भाव से उस जल के लोटे को पीपल में अर्पित किया, परिक्रमा की। सेठानी से परिक्रमा भी नहीं हो पाई। अब सेठानी रोज ऐसा ही करने लगी। नौकरानी को साथ लेकर जाती और पीपल देवता में जल चढ़वा देती। सेठानी में तो श्रद्धा का लेश मात्र भी नहीं था, उसे तो बस किसी तरह से वैशाख का महीना पूरा करना था। ऐसा करते करते वैशाख का महीना बीत गया। वैशाख पूर्णिमा आई। माँ बेटी ने उसे बताया था कि हम वैशाख पूर्णिमा के दिन वहां पर बिखरे हुए फूल और पत्तों को इकट्ठा करके अपने घर लाए थे। तब सेठानी ने नौकरानी को एक बड़ा सा कपड़ा, एक बड़ा सा थैला देते हुए कहा कि लो, यहाँ पर बिखरे हुए सारे फूल पत्तों को इसमें इकट्ठा कर दो।
तब नौकरानी ने सेठानी के कहे अनुसार फूल पत्ते इकट्ठा करने शुरू कर दिए। जब वह नौकरानी फूल पत्तों को इकट्ठा कर रही थी, तब बहुत सारे फूल पत्ते उसकी साड़ी पर चिपकते चले गए, उसकी साड़ी में अड़ते चले गए। तो इस तरह से जब उसने वह थैला भर दिया, तब सेठानी ने वह थैला ले लिया और कहा, अब तुम घर जा सकती हो और ऐसा करना दो तीन दिन तक काम पर मत आना, दो तीन दिन तक अब तुम्हारी छुट्टी रहेगी। उसने सुनकर हाँ कर दी और वह अपने घर चली आई। सेठानी भी वह फूल पत्तों से भरा हुआ थैला लेकर अपने घर चली आई और माँ बेटी के कहे अनुसार उसने वह फूल पत्ते अपने घर के सारे कोनों में बिखरा दिए। रात हुई, सेठानी सो गई। अगले दिन सुबह उठी तो उसने सुना घर में कोहराम मचा हुआ है। उसने पूछा कि क्या हुआ? तब किसी ने कहा कि पता नहीं क्या हो गया है, सारे घर में छोटे छोटे कीड़े, छोटे छोटे सांप, छोटे छोटे बिच्छू बिलबिला रहे हैं। तब सेठ ने सेठानी से पूछा, अरे भगवान, तुमने यह सब क्या टोटका कर दिया? पूरा घर कीड़े मकोड़ों से भर गया है। तब सेठानी ने सेठ को सारी बात बताई कि कैसे माँ बेटी ने जब पीपल सींचा तब उनका घर अन्न धन से भर गया था। तो मैंने सोचा मैं भी वैशाख के महीने में पीपल सींचूंगी, पीपल की पूजा करूंगी तो मेरा घर भी अन्न धन से भर जाएगा। तब सेठ ने सेठानी को समझाते हुए कहा, उन दोनों माँ बेटी ने तो श्रद्धा से पीपल को सींचा था, लेकिन तुमने लालच के कारण देखा देखी में इस तरह पूजा की है, इसीलिए हमारा घर कीड़ों से भर गया है। अब तुम पीपल देवता से प्रार्थना करो कि वे अपनी माया को समेट लें और हमारा घर पहले के जैसा ही हो जाए। सेठानी ने रोते हुए पीपल देवता से प्रार्थना की, हे भगवान, मैंने देखा देखी लालच के वश में आकर इस तरह का काम किया, मुझे क्षमा कर दो। अब आप अपनी माया समेट लो और मुझ पर दया करो। सेठानी के प्रार्थना करते ही उनके घर से सारे कीड़े मकोड़े, सारे सांप बिच्छू गायब हो गए। इधर वह नौकरानी जिसने सेठानी के साथ पीपल देवता की पूजा की थी, उसकी साड़ी में कुछ फूल पत्ते चिपक गए थे। जब वह अपने घर गई तो वे फूल पत्ते उसकी साड़ी से झटक झटक कर उसके घर में गिर गए। जब अगले दिन वह उठी तो उसने देखा उसके घर में भी खूब अनधन हो रहा है। पीपल देवता ने उसको वैशाख मास में पीपल सींचने का खूब फल दिया। माँ बेटी और सेठानी ने जिस भावना से पीपल देवता की पूजा की, उसी के अनुसार पीपल देवता ने उन्हें फल दिया। जैसा पीपल देवता ने माँ बेटी को फल दिया वैसा सबको दे, कहानी सुनने वाले, कहानी कहने वाले को, लेकिन जैसा सेठानी को दिया वैसा किसी को न दे। बोलिए पीपल महाराज की जय।